Welcome back to our channel अपनी school.
अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हाँ, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिलती रहे।
Dear student, today we are going to learn subject mathematics, topic increasing decreasing order यानी चढ़ती उतरती तरतीब। प्यारे बच्चों, सीढ़ियाँ चढ़ते और उतरते वक्त आपने कभी गौर किया है कि जब हम सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो हमारा कदम पहली सीढ़ी पर होता है, उसके बाद दूसरी सीढ़ी, उसके बाद तीसरी, इस तरह से हम तमाम सीढ़ियाँ क्या होते हैं, चढ़ते जाते हैं। यानी बच्चों, हमारी सीढ़ियाँ क्या हो रही है, एक के बाद एक बढ़ती जा रही है। यानी पहले वन नंबर की सीढ़ी, उसके बाद टू नंबर की सीढ़ी, इस तरीके से हम लास्ट में यहाँ पर टेन सीढ़ियाँ हैं तो टेन नंबर की सीढ़ी पर हम क्या हो जाते हैं, पहुँच जाते हैं। ये कब होता है बच्चों, जब हम सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, इसलिए इसे चढ़ती तरतीब यानी इंक्रीजिंग ऑर्डर कहते हैं। इंक्रीजिंग ऑर्डर में नंबर क्या होते हैं बच्चों, एक के बाद एक बढ़ते जाते हैं, यानी हर दूसरा नंबर पहले नंबर से बड़ा होता है। जैसा कि यहाँ पर सीढ़ियों के नंबर आप देख सकते हैं, पहले वन नंबर, फिर टू, फिर three, four, five, six, seven, eight, nine और टेन। इस तरह बच्चों जब हम सीढ़ियों से नीचे उतरते हैं तो हम सबसे आखिरी सीढ़ी यानी यहाँ पर टेन नंबर की सीढ़ी सबसे आखिरी सीढ़ी है, इसलिए जब हम नीचे उतरते हैं तो टेन नंबर से हम कौन सी सीढ़ी पर आ जाएँगे, नाइन नंबर की सीढ़ी पर आएँगे। नाइन नंबर के बाद में एट नंबर की सीढ़ी पर, एट नंबर के बाद में सेवन नंबर की सीढ़ी, इस तरह से हम फिर से दोबारा पहले नंबर की सीढ़ी पर आ जाएँगे। ये कब होता है बच्चों, जब हम सीढ़ियों से उतरते हैं, यानी उतरते वक्त ऐदाद क्या हो रहा है, यहाँ पर घटते जा रहे हैं, यानी कम होते जा रहे हैं। यहाँ पर हर नंबर दूसरे नंबर से क्या होता है, छोटा होता है। जैसा कि आप यहाँ पर सीढ़ियों पर देख सकते हैं, पहले टेन नंबर है, उसके बाद नाइन, फिर एट, सेवन। उतरते वक्त पहले टेन नंबर, फिर nine, eight, seven, six, five, four, three, two और लास्ट में वन नंबर। इसलिए बच्चों इसे उतरती तरतीब यानी डिक्रीजिंग ऑर्डर कहते हैं। अब हम इसे और एक एग्जाम्पल के जरिए समझेंगे।
मैं आपके सामने यहाँ पर ब्लॉक रखूंगी, आपने उन्हें क्या करना है, काउंट करना है। One, two, three, four, five, six, seven, eight and nine. अब देखो बच्चों, यहाँ पर पहले वन ब्लॉक रखा है, उसके बाद टू, उसके बाद थ्री, उसके बाद four, five, six, seven, eight, nine. यानी कि बच्चों यहाँ पर पहला नंबर छोटा है, उसके बाद का नंबर क्या है, बड़ा, उसके बाद का नंबर उससे बड़ा। इस तरीके से यहाँ पर चढ़ती तरतीब में यानी इंक्रीजिंग ऑर्डर में क्या हो रहे हैं, नंबर यानी ऐदाद बढ़ते जा रहे हैं, तो उसे इंक्रीजिंग ऑर्डर यानी चढ़ती तरतीब कहेंगे। उसी तरीके से बच्चों जब हम सबसे बड़े नंबर से नीचे उतरेंगे, जैसा कि यहाँ पर नाइन ब्लॉक है, नाइन के बाद में क्या आएगा फिर आठ यानी कि एट, एट के बाद में सेवन, सेवन के बाद में सिक्स, फिर फाइव, फोर, थ्री, टू और एट लास्ट वन, यानी उतरती तरतीब में यहाँ पर नंबर क्या हो रहे हैं, घटते जा रहे हैं, इसलिए इसे हम डिक्रीजिंग ऑर्डर यानी उतरती तरतीब कहेंगे। याद रखो बच्चों, चढ़ती तरतीब में ऐदाद क्या होते हैं, बढ़ते जाते हैं और उतरती तरतीब में ऐदाद क्या होते हैं, कम होते जाते हैं यानी घटते जाते हैं। अब हम देखेंगे क्वेश्चन। यहाँ पर देखो क्वेश्चन है write in the increasing order यानी चढ़ती तरतीब में लिखो। अब देखो यहाँ पर फाइव नंबर लिखा है, अब हम इसे चढ़ती तरतीब में यानी इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है। तो फिर इंक्रीजिंग ऑर्डर में मैंने आपको बताया कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में नंबर क्या होते हैं, बढ़ते जाते हैं। अब यहाँ पर फाइव है तो फिर फाइव के बाद का नंबर क्या आएगा फिर, वेरी गुड सिक्स, उसके बाद सेवन, उसके बाद एट और उसके बाद नाइन। ओके, अब देखेंगे दूसरा question, write in the decreasing order यानी उतरती तरतीब में लिखो। उतरते वक्त उतरती तरतीब में क्या होते हैं, नंबर घटते जाते हैं यानी कम होते जाते हैं। फिर अब यहाँ पर नाइन नंबर लिखा हुआ है, फिर नाइन से पहले वाला नंबर क्या आएगा, वेरी गुड एट, एट से पहले सेवन, सेवन से पहले सिक्स और सिक्स से पहले five. Okay student, are you understand increasing decreasing order? उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का लेसन समझ आ गया होगा। Student, thank you and good bye.